ताजा तरिन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें मैं है इसलाम अदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स मुम्रा के गाउं देवी में जाने वाला रास्ता इसला खतरनाक हो गया है कि आए दिन वहां से गुजरने वाले इसकूली बच्चे बाइक सवार गिर कर घायल होते हैं आपको बता दे कि मुम्रा बाइपास से लगकर गाउं देवी इलाका है जैन मंदिर के पास से गाउं देवी में जाने के लिए जो रोट बनाया गया है जरने का पानी रोट के उपर से बहने के वजह से महा काई लग गई है जिसकी वजह से इसकूली बच्चे और बाइक पार फिसल कर गिरने की वजह से मामूली रूप से घायल भी हुए है आपको बता दे कि पिछले दो दिनों में दो वाहन भी इस रास्ते पर पल्टी हो गए हैं गाउं देवी से नीचे उतरते समय एक कार सिलिप होकर पल्टी हो गई तो दूसरे ही दिन उसी जगहा पर एक टेमपू पलड गया इस दोनों हाथसों में बताया जा रहा है कि मामूली रूप से चालक को चोटे लगी हैं मगर ये रास्ता अब खतरनाक बनता जा रहा है आपको बता दे कि जब से ये रूप बना है बारिश के महिने में जो पहार से जहरने का पानी बहता है वो इस रू ये लोगों ने बताया है कि जब रोड बना है तभी से बारिश के महिने में इस रोड पर इसी तरह से काई लग जाती है और वाहन इसी तरह से पल्टी हो जाते है जिसमें कई लोगों के घायल होने की भी खबरे सामने आ रही है तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहार टाइम्स